नुश्कार दूस्तों एक बार आप सोच के देखिए एक ऐसी दुनिया के बारे में जहाँ पे आप जो भी सोचेंगे वो सब कुछ चुटकी बजाते ही हो जाएगा यानि कि अगर आपको एक चीज एक जगा से उठाकर दूसरे जगा पे रखनी है तो आपके सोच के वज़े से ही आपके इमाजिनेशन के वज़े से ही वो एक जगे से दूसरे जगा मूव हो जाएगी एक ऐसी दुनिया इमाजिन करके देखिए जहां पर अगर कोई देख नहीं सकता है तो उसका विजिन पूरा मिल जाएगा उसको अगर कोई चल नहीं सकता है तो एक बार वो फिर से चल पायेगा और वो भी सब कुछ एक टेकनालोजी के वज़े से एक ऐसी टेकनोलोजी जो की डेवलोब कर रही है Neuralink ये कमपनी है Elon Musk की और इस कमपनी ने कई सालों से मेडिकल के फील्ड में धमाका करके रखा है इस कमपनी ने इतने बड़े-बड़े discoveries किये हैं जिनके बारे में जवाब जानेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे ये एक ऐसी कमपनी है जो की पूरे के पूरे human civilization को बदल के रख सकती है आज सोचके देखिए एक ऐसा समय रहेगा जब सब के सिर में एक chip डला रहेगा जिस chip के वज़े से सारे human beings एक super human की तरह काम करने लगेंगे आपको वो समय तो याद जरूर होगा जब लोग बोला करते थे 2015 से 2020 तक दुनिया में flying cars होंगे हर जगा उड़ती हुई गाडियां आपको दिखेगी आज वो समय सच होता हुआ तो हमें नहीं दिख रहा है लेकिन जिंध्यों ने 1999 की movie देखी है The Matrix वो सारी sci-fi film में जितनी भी बाते होती थी आज वो सब कुछ सच होते हुए दिख रही है आज हम लोग Neuralink के दो important projects के बारे में बात करेंगे और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताने जाओंगा कि कैसे Neuralink सारे humans को एक समय पर कंट्रोल कर पाएगा और ये एक्चुली में कितना जादा डेंजरस हो सकता है तो चलिए हम लोग वीडियो के शुरुआत करते हैं Neuralink के एक ऐसे project से जिससे जो देख नहीं सकता है वो देख पाएगा जी हाँ पूरे की पूरे blindness जो होती है उसको technology के मदद से Neuralink क्यों और कर सकता है इस project का नाम है Blind Sight Blind Sight को समझने से पहले आपको human eye देख कैसे सकता है आप जो भी इस वीडियो को अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं वो कैसे देख रहे हैं ये समझना थोड़ा सा important हो जाता है देखिए अपने आख में बहुत सारी light एंटर करती है वो जो छुटे छुटे electromagnetic waves होते हैं वो आपके आखों के अंदर जाते हैं और आपके आखों के lens के अंदर से जाके वो सीधा retina में जाके strike करते हैं वहाँ पे बहुत सारी special lenses होती है special cells होते हैं जो कि ये सारे जो information आ रहा है हम लोग electromagnetic waves को क्या लेंगे? information नहीं लेंगे उन सारे information को वो decode करते हैं और फिर neurons तक भेजते हैं और neurons तक ये सारे information optical channels के थ्रू जाते हैं और आपको ये भी जानने की ज़रूरत है कि हमारे body में 100 billion से भी जादा neurons होते हैं यानि कि हर जगा आपके सरीव में neurons है आपका body ही ऐसा function करता है अगर आपको कहीं पर pinch भी कोई करता है कि आपके दिमाग में तुरंत वो information पहुँच जाता है और आपको पता ही नी चलता है ये कितना जल्दी हो जाता है ये सारा process यानि कि आपका पूरा सरीर neurons के एक पूरे network पे काम करता है और इसी network के base ये हमारा पहला और दूसरा project भी अब जैसे ही light के ये सारे information पहुंचते है neurons के पास वो visual cortex जो की दिमाग के पीछे होता है वो उसको बता देता है stimulate कर देता है कि भाया ये देखना चाता है इनसान और तुरंत ही आपके सामने वो image generate हो जाती है ये इतने जल्दी होती है सारी चीज़े कि आपको पता नहीं लगता है आज की जो medical facility है medical technology है वो इतने ही based है कि वो आखों में जो problem है वो उतनों को solve कर सकती है पर पूरी blindness को cure करने की technology अभी तक बनी नहीं है और यहीं पर entry होती है neural link की neural link के कैसी technology बना रहा है ब्लाइंड हो जाते हैं ये channel उनका block हो जाता है और इस channel की block होने के वज़े से information जो होता है वो एक तरफ से दूसरे तरफ नहीं जा पाता है यानि कि वो कुछ देख नहीं पाता है बंदा लेकिन neural link क्या करेगा neural link फिर से वो channel को जोड़ देगा सिर्फ और सिर्फ वो channel को जोड़ने का काम करेगा और इसी channel को जोड़ने के वज़े से इनसान देख पाएगा जितरा बोलने में ये आसान लग रहा है वो actually technology में उतना जादा आसान है नहीं देखिए ये sound बहुत जादा complex कर रहा है ये system अपने आप में बहुत जादा complex है लेकिन ये कई लोगों की पूरा जिंदगी बदलने वाला है नूरा लिंका ये पहला project blind sight कई लोगों की जिंदगी तो बदलेगा ही लेकिन उसी के साथ साथ human civilization को आगे ले जाने में मदद करेगा नूरा लिंका second project और इनका सबसे जादा important project और सबसे जादा चर्चित project the telepathy project telepathy का मतलब क्या होता है आप ये समझ ये सबसे पहले telepathy का मतलब होता है अपने दिमाग से किसी भी चीज को काबू कर लेना और यही चीज हासिल करना चाहती है नूरा लिंक अगर आपको अभी तक लग रहा था कि इनका जो पहला वाला project है वो बहुत ही जादा complex है तो जब आप second वाले project के बारे में सुनेंगे तो आप और भी जादा हैरान हो जाएंगे इस project में actually आपके दिमाग के अंदर आपके brain के अंदर एक chip लगाया जाएगा स्क्रीन को देख कर बोल सकते हैं कि मेरे को ये गोटी मूव करनी है और आपका दिमाग वो गोटी मूव करवा देगा कम्प्यूटर से ये कोई future की बारे में बात नहीं कर रहा हूँ मैं ये आज की हकीकत बन चुकी है नूरा लिंक का ये टेलेपैथी प्रोजेक्ट पूरा यूमन सिविलाजेशन को बदल देने वाला है कैसे ये मैं आपको बताता हूँ आपने कई सारी मूवीज देखी होगी जिन मूवीज में मूवीज में मूटेटेड यूमन बिंक्स होते हैं जिसके वज़े से वे मूटेट हो जाते हैं यानि नॉर्मल यूमन सिविलाजेशन से थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं और इंसानों के उपर पहुँच जाते हैं ऐसा ही कुछ काम करने वाला है नूरा लिंक का ये टेलेपैथी प्रोजेक्ट भी आपके दिमाग में एक ऐसी चिप लगाई जाएगे जिसके अंदर छोटे-छोटे तार होंगे वो तार आपके दिमाग के हर एक नस से जुड़े होंगे सारे नूरॉन्स को पता रहेगा ये चिप आपके अंदर है और वो चिप आपके सरीर का जितना भी मोशान है वो सब कुछ कंट्रोल कर पाएगी इलॉन मस्क का ये भी दावा है कि ये चिप को लगा कि आप दुनिया के सारे कंप्यूटर को कंट्रोल भी कर पाएगे आपको जो भी कुछ चाहिए रहेगा वो आप कर लेंगे नूरा लिंक का जो ये टेलीपैथी प्रोजेक्ट है उसे कुछी दिन पहले भी यूमें ट्राइल शुलू किया गया था और एक बंद्या पूरा चेस्स खेल पा रहा है करसर कंट्रोल कर पा रहा है इस छोटे से एक चिप के वज़े से जो उसके दिमाग में मौझूद है जितना ओसम ये साउंड कर रहा है ये अक्चुली में उतना ओसम है लेकिन आपके जहन में ये बात आ रही होगी कि आखिर इस चिप को हमारे दिमाग में लगाया कैसे जाएगा इसे डॉक्टर्स लगाएंगे आपके दिमाग में आपका छेट जो होगा उसे डॉक्टर करेंगे लेकिन जो एक्चुल चिप है उसको एक स्पेशलाइजड मशीन आपके दिमाग में लगाएगी क्योंकि इसमें बहुत पतले पतले तार है तो उसे किसी यूमन के द्वारा लगाना तो नामुम्किन है इसके तार जो है वो 20 गुना पतले हैं किसी भी यूमन हैर से है यानि कि आप सोच के देख सकते हैं कितने ज़्यादा पतले तार है इसके और वो तार जब आपके दिमाग में जाएंगे तो जो sensation होगा वो तो कुछ और होगा जैसे मैंने पहले बताया ब्लाइंड लोगों को दिखाने के लिए विज्वल कोटेक्स जो होता है उसमें स्टिमिलेट करेगा इनका पहला वाला डिवाइस जो सेकेंड डिवाइस है वो मोटर कोटेक्स होता है जो कि आपके सरीर के सारे भाग को हिलाता है वो उसे टार्गेट करेगा और आपके सरीर को अच्छे से फंक्शन करने में मदद करेगा अब इनिशली तो यह आप सोच सकते हैं कि यह पैरलाइस बंदे जो होते हैं या फेस्पेशली एबल जो लोग होते हैं उनके मदद के लिए यह डिवाइस बना है लेकिन इलॉन मस्क किसे ऐसे सेल नहीं कर रहे हैं वो इस डिवाइस को ऐसे सेल कर रहे हैं कि वो यूमन सिविलाइशन में एक बहुत बड़ा चेंज ला सकती है और यह एक्चौल में जिन्दगी बदल सकता है यह यूमन सिविलाइशन को एक ऐसे लेवल पर ला सकता है जहां पर सोच भी नहीं पाई है यूमन सिविलाइशन आने का जो पहला डिवाइस लॉंच किया है नूरा लिंक ने इलॉन मस्क इसे बोलता है यह एपल का आइफोन वन है आइफोन वन में आपको याद होगा कितने कम फीचर दिये गए थे यानि कि इलॉन मस्क के हिसाब से यह आइफोन वन है अभी इसके कई सारे वेरियंट्स आने बाकी है यानि कि नूरा लिंक का अभी भी डेवलोप्मेंट होना बहुत जादा बाकी है और फिर भी अभी तक इतना ज़ादा आगे बढ़ चुकी है नूरा लिंक की ये दोनों टेकनोलोजीज लेकिन फिर यहाँ पर अभी श्राप कैसे है ये अभी श्राप ये ऐसे है कि जब नूरा लिंक का टेलिपाथी प्रोजेक्ट है उसे बनाया जा रहा था तो उसे सबसे पहले monkeys के उपर test किया जा रहा था pigs के उपर test किया जा रहा था और news में ये बात चल रही थी कि 1500 से भी जादा monkeys को मार दिया जा रहा था इस project को complete करने के लिए उनके trial में ही कई सारे monkeys मर जा रहे थे जिसका response करते हुए Elon Musk ने tweet भी किया था लेकिन उस tweet में Elon Musk ने बताया था कि कैसे वो बुड़े जो है monkeys उनका use कर रहे हैं बुड़े monkeys को मार दे रहे हैं वो healthy monkeys को नहीं मार रहे हैं अभी शिराब कैसे हो सकता है human civilization इससे पूरी की पूरी खतम हो सकती है आपने sci-fi movies देखे होगी आज आप सारे sci-fi movies के जितने भी system होते हैं जितने भी technologies होती हैं वो सारे अपने सामने सच होते हुए देख रहे हैं लेकिन sci-fi movies में एक villain भी बन जाता है जो villain सारे human civilization को साथ में control करना चाहता है और control करके destroy करना चाहता है Elon Musk पहले सी एक ऐसा plan बना रहे है कि जब भी ऐसा एक moment आएगा कि पूरा दुनिया खतम होने वाले रहेगा तो सारे जो humans हैं वो उड़कर Mars में जा सकते हैं तो अगर Elon Musk चाहें तो जो chip वो सारे humans के अंदर डालेंगे उस chip से वो सारे humans को control भी कर सकते हैं अगर आप बोल रहे हैं ये बात कि मैं अपने अंदर वो chip डलवाओंगा ही नहीं आप सोचके देखिए कि ऐसा समय आ जाएगा जब सारे humans के अंदर वो chip डली ही रहेगी अगर आप वो chip नहीं डलवाते हैं तो आपको जो बगल वाला बंदा है वो आप से जादा mutated है आप से जादा strong है वो यानि कि जब jobs की बारी आएगी तो सबसे पहले उसको prefer किया जाएगा और आप अकेले depressed पड़े रहेंगे तो उस समय आपको भी यही neural link के chip को अपने दिमाग में डलवाना पड़ेगा तब आप कैसे बचेंगे इस wave से जिस wave को control करेंगे Elon Musk सारे सारे human beings जितने भी उसे control करने की कोशिश करेंगे एक ऐसा समय भी तो आ सकता है ऐसा भी हो सकता है कि यह जो Bluetooth technology से काम करने वाली devices है जो आपको देखना सिखाएगी जो आपको चलना सिखाएगी वो सारी devices hang भी तो हो सकती है पुरानी भी तो हो सकती है इनको repair कौन करेगा इनको hang जब हो जाएगी तो इंसान करेगा तो आखिर क्या करेगा और क्या इतना बड़ा risk लेना human civilization के लिए सही भी है कहीं अगर AI या फिर robots या फिर चिप जो दिमाग में लगाए जा रही है इनसानों की वो इनसानों को ही control करना शुरू कर दें दीरे-दीरे तो कहीं या human civilization के लिए एक अभी शिराप सचका तो नहीं बन जाएगा ये सब सोचने वाली बात है लेकिन इसी के साथ सोचने वाली बात ये भी है कि आज के दिन science कितना आगे पहुँच चुका है आज के दिन technology कितना आगे पहुँच चुकी है कि एक समय पे जो सच में हमें impossible लगता था क्या सोचते हैं आप Neura Link के बारे में और Elon Musk जी के बारे में क्या सोचते हैं आप कि ये सारे humans को एक समय पे कंट्रोल करनी की कोशिश करने लगेंगे हमें comment section में जरूर बताया है ये सारी बाते और हम ऐसी वीडियो बनाते रहते हैं भीया तो हमारे चैनल को subscribe करके जाना मत भूलिएगा आज की वीडियो वस इतना ही मलते हैं अगले वीडियो है